पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी के कारण शीतलहर शुरू हो चुकी है, जिस वजह से कई राज्यों में ठंड जो है वो बढ़ती जा रही है। कड़ाके की ठंड और गिरते पारे को मद्देनजर रखते हुए राज्य के काफ़ी स्कूलों में सर्दी की छुट्टियां जो है वो शुरू हो चुकी हैं। ताज़ा अपडेट के अनुसार आपको बता दें कि झारखंड में छुट्टियों की शुरुआत हो चुकी है। 26 दिसंबर से लेकर के 31 दिसंबर तक राज्य में स्कूल बंद रहने वाले हैं। और अगर आ, बात की जाए टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों की तो ज़रूरत पड़ने के अनुसार उनके स्कूल खोले जाएंगे और अगर ज़्यादा ठंड रही तो ऑनलाइन क्लासेस भी शुरू हो सकती है। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में भी विद्यालयों की छुट्टी होगी। इकतीस दिसंबर से नए साल में चौदह जनवरी को जाकर के स्कूल खुलेंगे। तीस दिसंबर को स्कूल में पढ़ाई होगी, उसके बाद से छुट्टी की अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। ठंड का पारा गिरने की वजह से ये डिसीजन लिया गया है और साथ ही साथ दिल्ली में भी सर्दियों की वजह से एक जनवरी से लेकर छः जनवरी तक स्कूल बंद रहने वाले हैं। यानी विंटर वेकेशन दिल्ली में ज़्यादा लंबा नहीं, लेकिन एक से छः जनवरी तक मिलने वाला है। आ, दिल्ली में इतना विंटर वेकेशन इतने कम दिन का इस वजह से भी हो रहा है क्योंकि पॉल्यूशन की वजह से पहले ही स्कूल बंद हो चुका था। इस वजह से दिल्ली में विंटर वेकेशन बच्चों को कम मिलने वाला है। वहीं अगर बात की जाए राजस्थान की, तो राजस्थान के स्कूलों में शीतकालीन छुट्टियां जो है वो 24 दिसंबर से शुरू होने वाली हैं। ये छुट्टियां 5 जनवरी 2024 तक रहेंगी, यानी कि 13 दिन तक सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों यानी कि प्राइवेट स्कूल में छुट्टियां रहने वाली हैं, विंटर वेकेशन रहने वाला है। जम्मू की बात की जाए तो जम्मू के सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूल में 11 दिसंबर 2023 से लेकर के 19 फरवरी 2024 तक विंटर वेकेशन रहने वाला है। नाइन्थ और ट्वेल्थ के जो बच्चे हैं उनके लिए जो है 18 दिसंबर से 29 फरवरी तक छुट्टियां रहने वाली हैं। और बात की जाए बिहार की, तो बिहार शिक्षा विभाग ने अभी सर्दी की छुट्टियों की घोषणा नहीं की है। बढ़ती सर्दी के बीच जल्द ही राज्य सरकार इस संबंध में घोषणा कर सकती है, लेकिन अभी तक घोषणा नहीं की गई है बिहार सरकार की ओर से। और ऐसे कई राज्य हैं जहां पर विंटर वेकेशन की अभी अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, लेकिन इन राज्यों में ऐसे कई राज्य हैं जहां पर विंटर वेकेशन का अनाउंसमेंट कर दिया है। उसमें झारखंड, उत्तर प्रदेश, जम्मू, दिल्ली, राजस्थान ये सभी राज्य शामिल हैं। हालांकि बिहार में भी जल्द ही विंटर वेकेशन का अनाउंसमेंट किया जाएगा, लेकिन अभी भी ऐसे कई राज्य हैं जहाँ पर विंटर वेकेशन को लेकर कोई भी अपडेट सामने नहीं आई है। लेकिन टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों को आराम नहीं मिलने वाला है। टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को अगर ज़रूरत पड़े तो स्कूल उनके लिए खोले जाएंगे और अगर ज़्यादा ठंड पड़ी तो ऑनलाइन क्लासेस भी हो सकते हैं। ऐसे में उनके लिए ये जो स्कूल बंद होने की जो एक्साइटमेंट है वो उनको नहीं मिलने वाली है। लेकिन बाकी जो दूसरे स्टैंडर्ड के बच्चे हैं, दूसरे क्लास के बच्चे हैं, तो उनके लिए विंटर वेकेशन होने वाला है, लेकिन टेंथ और ट्वेल्थ के लिए विंटर वेकेशन शायद नहीं मिलने वाला है। और जैसे जैसे सर्दी बढ़ेगी तो हालांकि बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जो कि छुट्टियों के जो डेट है वो बढ़ा देते हैं। अब देखना ये होगा कि ठंड का पारा कितना गिरता है और ये विंटर वेकेशन कितना लंबा खिंचता है।